Hello friends, myself doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician. आज हम बात करेंगे प्रेगनेंसी में आपको कैसे सोना चाहिए। सबसे इम्पॉर्टेंट बात आती है कि जैसे ही टमी निकलने लगती है तो हमें लेटने में प्रॉब्लम आने लगती है। तो कई कई लेडीज़ को उल्टा लेटने की आदत होती है और उल्टा लेटने के चलते और जैसे ही टमी आती है तो उनको बड़ा प्रॉब्लम फील होने लगता है कि हाय अब कैसे सोएँ, क्योंकि उल्टा वो लेट नहीं सकते क्योंकि टमी बीच में आती है। और डॉक्टर उनको कहते हैं कि कई बार कि आप लेफ़्ट लेटरल पोजीशन लेके सोइए या राइट लेटरल। जनरली जो हम लोग बोलते हैं वो लेफ़्ट लेटरल पोजीशन का रिकमेंडेशन देते हैं। अब उनको लगता है कि एक ही पोजीशन में कैसे लेटे रहेंगे। तो इस सारे वीडियो में आज हम सारे कॉमन प्रॉब्लम्स डिस्कस करने वाले हैं कि आखिर कैसे अपने आप को सोने के समय मैनेज किया जाए जिससे कि बच्चे पर भी असर ना पड़े और आपको भी कंफर्टेबली नींद आ सके। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह कि अभी आपका प्रेगनेंसी का कौन सा महीना चल रहा है, क्योंकि शुरू के जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर होता है यानी कि जो फर्स्ट थ्री मंथ होते हैं, फर्स्ट सेकंड और थर्ड, उसमें एज सच कोई टमी नहीं आई हुई होती है, तो आप आराम से लेट सकते हैं। यानी कि आप सीधा लेट सकते हैं, करवट लेके लेट सकते हैं, या आप उल्टा लेटना चाहते हैं तो आप थोड़ी देर उल्टा भी लेट सकते हैं। बच्चे पे बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं आता है, बट डेफिनेटली हाँ बहुत ज़्यादा लंबे समय के लिए उल्टा लेटना रिकमेंडेड नहीं है। फर्स्ट ट्राइमेस्टर में पोजीशन का बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है, तो आप कंफर्टेबली आपके हिसाब से कोई भी पोजीशन चूज़ करके तीन महीने तो आप आराम से निकाल सकती हैं। लेकिन जैसे जैसे अब आपका टेन्योर बढ़ता है, प्रेगनेंसी का टर्म बढ़ता है, यानी कि आप सेकंड ट्राइमेस्टर में आते हैं तो यानी कि फोर्थ मंथ से फिफ्थ और sixth month, this is the second trimester. So इस ट्राइमेस्टर में थोड़ा सा टमी बाहर आने लगता है और थोड़ा सा बॉडी में हैवीनेस आने लगता है, थोड़े से प्रेगनेंसी के सिम्टम्स और बढ़ जाते हैं, लेकिन नोजिया वॉमिटिंग डेफिनेटली ख़त्म हो चुका होता है, तो आपका खाना पीना भी इम्प्रूव होता है, तो वज़न अब बढ़ने लगता है। ऐसी सभी स्थिति में थोड़ा थोड़ा नींद भी बढ़ती है, थकान भी बढ़ती है, तो डेफिनेटली अब आपको पोजीशन के बारे में थोड़ा सा सोचना पड़ता है। जो हमारी रिकमेंडेशन होती है, हम ये कहते हैं कि आप बाईं तरफ करवट लेकर लेटिए, लेकिन अगर आप दाईं तरफ करवट लेकर भी लेटते हैं तो वो भी उतना ही अच्छा है जितना कि बाईं तरफ अच्छा है। और सीधा भी आप लेट सकते हैं। सेकेंड ट्राइमेस्टर में सीधा लेटने पर बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा, तो आप कंफर्टेबली अपनी पोजीशन आप बदल सकते हैं कि यानी कि अगर आपको सीधा लेटना है तो आप सीधा लेट गए, आपको करवट लेना है तो आप करवट ले सकते हैं। करवट आप राइट साइड या लेफ्ट साइड दोनों तरफ कंफर्टेबली ले सकते हैं। तकिए का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। और अगर आपको पैरों पर सूजन रहती है तो आप पैरों के नीचे भी एक तकिया लगा सकते हैं, जिससे कि पैर थोड़े से आपके ऊपर हो जाएं तो पैरों से जो ब्लड का फ्लो है हार्ट की तरफ बढ़ जाता है और पैरों की सूजन थोड़ी कम हो जाती है। तो इस तरीके से आप कंफर्टेबली अपना पोजीशन यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा कई मार्केट में मैटरनिटी पिलोज़ भी कई अवेलेबल हैं, जिनसे कि आप अपने टमी को सपोर्ट देते हुए कंफर्टेबली उनके साथ लेट सकते हैं, वो आपकी पूरी बॉडी को सपोर्ट करते हैं। तो आप इस तरीके के मैटरनिटी पिलोज़ भी यूज़ कर सकती हैं, जिससे कि आपको नींद काफ़ी अच्छी आएगी। आपको नींद अच्छी आएगी तो आपका बेबी भी कंफर्टेबल रहेगा।
अब जैसे ही सेकेंड ट्राइमेस्टर पूरा होता है, हम थर्ड ट्राइमेस्टर की तरफ आगे बढ़ते हैं और थर्ड ट्राइमेस्टर प्रेगनेंसी का आखिरी ट्राइमेस्टर होता है, यानी कि अब आपको सातवां महीना लग चुका है और आप आठवें और नौवें महीने की तरफ प्रोसीड करती हैं और जैसे जैसे आगे बढ़ते हैं तो टमी का साइज़ काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है और कमर थोड़ी अंदर चली जाती है, तो हमें चलने फिरने में भी प्रॉब्लम आने लगती है, उठने बैठने में भी दिक्कत आती है, तो डेफिनेटली सोने में भी प्रॉब्लम आती है। अब सोने में जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम आता है कि जैसे ही आप सीधा लेटते हैं तो जो बच्चे का वज़न है तो पीछे की तरफ जो खून की नलियाँ होती है माँ की, उनके ऊपर प्रेशर आता है और जैसे उनके ऊपर प्रेशर आता है तो ब्लड फ्लो हार्ट की तरफ जाना चाहिए था वो रुक जाता है और ऐसी स्थिति में कई बार ब्लैकआउट हो जाता है, चक्कर आ जाते हैं, घबराहट होने लगती है और कंफर्टेबिलिटी ख़त्म हो जाती है। तो इस स्थिति से बचने के लिए हम पेशेंट को बोलते हैं कि आप सीधा ना लेटिए, क्योंकि सीधा लेटने से जो बच्चे का प्रेशर आके वेसल्स को कंप्रेस कर रहा है, उनको दबा रहा है खून की नलियों को, और ब्लड फ्लो हार्ट की तरफ जाने को रोक रहा है, बंद हो जाता है और जिससे एकदम से बीपी डाउन आ जाता है और पल्स भी कम हो जाती है और पेशेंट को घबराहट चक्कर हो जाता है। तो ऐसा ना हो, इसीलिए हमेशा ये बोला जाता है कि आप करवट लेके लेटिए। जैसे आप करवट लेंगे तो बच्चे का जो प्रेशर है वो खून की नलियों के ऊपर से हट जाता है और ब्लड फ्लो सुचारू रूप से चलने लगता है, यानी कि आराम से कंफर्टेबली ब्लड फ्लो होता रहता है। और जैसे अगर ब्लड फ्लो ठीक चल रहा है तो डेफिनेटली आपका ब्लड प्रेशर भी मेंटेन रहेगा, आपका धड़कन भी सही रहता है और आपको घबराहट चक्कर भी नहीं आते हैं। अब बात आती है कि राइट करवट या लेफ्ट करवट, यानी कि बाईं तरफ या दाईं तरफ। तो रिकमेंडेशन बाईं तरफ की ज़्यादा है, क्योंकि अपना हार्ट लेफ्ट साइड ही होता है, इसलिए हम लेफ्ट साइड की ज़्यादा रिकमेंडेशन देते हैं। बट डेफिनेटली अगर आप राइट साइड भी करवट लेके लेटते हैं तो इतना कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होने वाला, आप कंफर्टेबली दोनों तरफ करवट लेके लेट सकते हैं। लेकिन अगर आप सीधा लेटते हैं तो डेफिनेटली आपको चक्कर, घबराहट और बीपी कम होने की समस्या हो सकती है। तो इसलिए बहुत ज़्यादा देर तक सीधा लेटने की सलाह नहीं दी जाती। और अगर सीधा लेट रहे हैं और आपको लग रहा है कि कुछ अनईजीनेस फील हो रहा है तो आप तुरंत करवट बदल लीजिए ताकि वो प्रेशर कम होके आप कंफर्टेबल फील कर सकें। इसके साथ ही जब आप करवट लेके लेटते हैं तो टमी को सपोर्ट करने की भी बहुत बार ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि बच्चा उसके अंदर हैवी हो चुका है, कम से कम ढाई से तीन किलो का बच्चा अंदर होता है, तो जो जब करवट बदलते हैं तो टमी के साथ करवट लेने में दिक्कत आती है। तो जो मैटरनिटी पिलोज़ होते हैं वो टमी को सपोर्ट करते हैं, या नॉर्मल पिलो भी आप टमी के साथ लगा के आप टमी को बच्चे को सपोर्ट कर सकती हैं। ऐसी स्थिति में डेफिनेटली आपको नींद लेने में सब में प्रॉब्लम आती है, लेकिन ये बहुत लंबा समय नहीं होता है, डेढ़ से दो महीने का समय होता है, आप निकाल सकती हैं एडजस्ट करके।
और अगर आपके पैरों में सूजन रहती है तो डेफिनेटली आप पैरों के नीचे ज़रूर तकिया लगा लीजिए ताकि ब्लड फ्लो हार्ट की तरफ मेंटेन रहे और पैरों से सूजन कम हो सके। इस तरीके से हमने देखा कि तीनों ट्राइमेस्टर में हम आराम से अपने आप को कंफर्टेबिलिटी प्रोसीड कर सकते हैं। फर्स्ट ट्राइमेस्टर में लेटने की ऐसा कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। सेकेंड ट्राइमेस्टर में थोड़ा है, लेकिन थर्ड ट्राइमेस्टर में यानी कि आखिरी के तीन महीनों में काफ़ी ज़्यादा अपने को ध्यान रखना पड़ता है, जहाँ पर ब्लड प्रेशर डाउन होने की समस्या हो सकती है और वहीं पे स्पेसिफिकली करवट लेके लेटने की इंपॉर्टेंस आती है। अब जब आप लेटे हुए हैं तो एक सवाल और आ रहा होगा आपके दिमाग में कि उठना कैसे है लेट कर। तो जब भी आप करवट लेके लेटे हैं और बेड पे सो रहे हैं तो आप डेफिनेटली पहले अपने पैरों को नीचे रखिए, जैसे आप पैर नीचे रखेंगे और फिर अपना हाथ टेक कर ऊपर उठिए। इससे आपके पेट के ऊपर यानी टमी के ऊपर डायरेक्ट प्रेशर नहीं आएगा और आपके बच्चे पर भी किसी प्रकार का जोर नहीं आएगा और आप आराम से उठ सकती हैं और आराम से लेट पाएंगे। और इसी पोजीशन में आप लेट भी सकते हैं कि जैसे आप पहले बेड पे बैठिए, फिर अपना हाथ टेक के आप सीधा करवट लेके लेट जाइए और फिर आप सीधा उल्टा या जैसे भी आपको अपना कंफर्टेबल पोजीशन लेना है वो आप ले सकती हैं। तो इससे टमी पर सीधा जोर नहीं आता, क्योंकि अगर आप जैसे सीधा उठने बैठने की कोशिश करेंगी तो ऑलरेडी आपके टमी बाहर निकला हो तो आपको उठने में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आएगी। लेकिन पैर पहले नीचे फर्श पर टेक कर फिर हाथ टेक कर अगर आप उठते हैं तो डेफिनेटली आपको आराम से आप बेबी को सपोर्ट करते हुए उठ पाएंगे और आपको किसी प्रकार की दिक्कत भी नहीं आएगी। इससे रिलेटेड यदि और कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हैं। अभी तक यदि आपने हमारे यूट्यूब चैनल को फॉलो नहीं किया है तो डेफिनेटली उसे आप अभी इसी वक्त कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि आगे के वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और हम लोग इंस्टाग्राम पे भी अवेलेबल हैं तो आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन नीचे कमेंट बॉक्स में दिया गया है। आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।